जजबे और हिम्मत की आपने लाखों कहानिया सुनी और देखी होंगे और आप प्रभावित भी हुए होंगे लेकिन आज आपको आस्मान जैसे उचे होसले और एक्छा शक्ती की ऐसी दास्ता बताएंगे जिसे जानकर आप सिर से पैर तक हिल जाएंगे जी हाँ, ये कहानी होसलों की सारी कहानियों से अलग है ये कहानी जम्मू कश्मीर के आमीर हुसेन लोन की है हुसेन दोनों हाथों से लाचार हैं लेकिन फिर भी क्रिकेट खेलते हैं जी हाँ, आमीर हाथों से अपाहिज है, बावजूद इसके वो क्रिकेट खेल रहे हैं, बल्ला पकड़ने के लिए आमीर ने अपनी खास तकनीक इजाब की है, जो कंधे और गर्दन के सहारे बल्ला पकड़ते हैं, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आमीर हुसेन बल्ले बा होगा, आपको हुसेन का संघर्ष सहज ही नजर आ जाएगा, आमीर हुसेन ने इस मुकाम तक पहुचने के लिए कड़ी मेहनत की है, किसी के लिए भी बिना हाथों के एक जिन्दगी को जीना बहुत बड़ा चालेंज है, अगर कुछ ना करना हो और वैसे ही जिन्दगी बि खीकत बना कर दिखाया है, यही नहीं, आपको यह जानकर और भी हैरानी होगी, कि हुसेन गिंदबाजी भी करते हैं, और इसके लिए वो पैर का इस्तमाल करते हैं, अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि हुसेन गिंदबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं, दिव्यांग तो होने के बाद भी हुसेन का ये कमाल का हुनर है जो किसी को भी दातों तले उंगलिया दबाने पर मजबूर करता है जो उनको देखता है वो जरूर सोच में पड़ जाता है कि आखिर इतनी निपूर्टा हुसेन ने बिना हाथ होते हुए भी क्रिकेट जैसे खेल में पाई ह 34 साल के आमिर हुसेन अनंत नाग में बिजबेहरा के वागामा गाउं के रहने वाले हैं और जम्मू कश्मीर की पैरा क्रिकेट टीम के कप्तान है वो 2013 से पेशिवर क्रिकेट खेल रहे हैं आमिर की उम्र उस वक्त सिर्फ 8 साल थी जब एका हाथसे में अपने दोनों हाथों को गवा दिये थे हाथसे के बाद लोग कहने लगे थे कि अब वो परिवार पर बोज बन जाएंगे लेकिन आमिर के दिल में कुछ और ही चल रहा था आखिरकार उन्होंने अपनी कमजोरी को ही ताकत बना लिया और आज जो कुछ है वो आपके सामने है आमिर हुसेन उन लोगों के लिए प्रेणना है जो जिन्दगी में कुछ कमी या थोड़ा अक्षम होने की वज़े से होसला छोड़ देते हैं लेकिन आमिर ने ये बता दिया कि एक्छा श्रक्ती क्या चीज होती है और विपरीत परिस्थित्यों में लड़ाई कैसे लड़ी जाती है हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद